श्री गनेशाय नमाहा, नमस्कार दोस्तों, यह राशीफल चंद्र राशी पर आधरित है, चंद्रमा मन का कारख है, हमारे मन में जो भी उतार चड़ाव आते हैं, वो चंद्रमा की स्तीती लेकर आती है, इसलिए चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को प्रभावि आपका राशिफल इस दिन कैसा रहेगा दोस्तो इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में पंचम भाव में गोचर करेंगे जिसके कारण इस समय में आपको अचानक से धनलाब हो सकता है गुप्त धन की प्राप्ति भी हो सकती है इस दिन आप पर धन की वर्शा होने की पूरी स संभावना रहेगी आप जितना कमाते हो उससे ज़्यादा कमाने में काम्याब हो सकोगे इस समय में आपके इंकम में मुनाफ़े में आपको बढ़त जरूर दिखेगी ये दिन आपके लिए काफी शुब रहेगा सेयर्स लोटरी और सट्टे में इंट्रेस्टेट लोगों के इस समय में नोकरी करने वाले लोग नाम और पैसा दोनों कमाएगे आपके आसपास काम करने वाले आपके सहकारी आपको सपोर्ट करते हुए नजर आएंगे इस समय में इंक्रिमेंट या किसी तरह की बोनस मिलने का योग भी बन रहा है दोस्तों अपने जीवन की या फिर किसी भी कारे सी जुड़ी कोई प्लानिंग आपको करनी है तो ये समय आपके लिए बेहतरीन है जी हाँ इस समय का लाप जरूर उठाए इस समय में किसी भी चीज से जुड़ी प्लानिंग जरूर करे प्लान करने से आज आपको सफलता ज जरूर मिलेगी इस समय में मैरिड लाइफ में मधूरता आएगी प्यार और आनन भरा महोल रहेगा लव रिलेशन्शिप के लिए भी दिन बहुत बढ़िया साबित होगा चंद्रमा के पंचम भाव में होने से जो लोग सिंगल है उन्हें अच्छे और नए रिष्टे बनाने में काम्यावी मिलेगी नया पार्टनर आपको इस समय में मिल सकता है जो लोग अविवाहित है उनके लिए अच्छे प्रस्थाव आने की संभावना बनी हुई है तो दिन पूरी तरह से आपके ही फेवर में रहेगा अगर इस समय में स्टूडन्स की बात करे तो चंद्रमा काफी अच्छी पोजिशन में है चंद्रमा स्टूडन्स पर क्रिपा बरसा रहे है आज आपका मन शान्त रहेगा पढ़ाई में अच्छे से कॉंसेंट्रेट कर पाओगे इस समय में आपको आपके गुरूं का और आपके परिवार का पूरा सपोर्ट प्राप्त होगा इस स समय में संतान की तरब से कोई अच्छी खबर भी सुनने को मिल सकती है और जो लोग संतान सुक से वंचित है उन्हें इस समय में संतान की प्राप्ती हो सकती है इस समय में आपकी काम करने की गती बढ़ेगी आप उत्साह और जोश में नजर आओगे इस समय में अगर आपके स्वास्ट की बात करें, सेहत की बात करें, तो इस समय में आपकी सेहत बहुत बढ़िया रहेगी, अगर आप कही घूमने फिरने का प्लान बना रहे हो, तो जा सकते हो, यात्रा सुखद रहेगी, सफल रहेगी, इस समय में आप काफी एनरजी टिक रहोगे, स्वास्त और मस्त दोस्तो सुबह टहलने जरूर जाए सुबह का टहलना हमारी स्वास्त के लिए काफी फायदेमंद होता है साथ ही अपने खानपान पर नियंत्रन रखे आप स्वस्त रहे और आपके अपनों को भी स्वस्त रखे इस दिन आप लाल रंका इस्तिमाल करते हैं तो आपके लिए श राशीफल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशीफल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई ग तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी सम भावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारे नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आती है कही भी जूते चपल फेक देते है कही पर भ उनके लिए एक स्थान बनाए उस्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहां पर उने रखे साप सुत्रा रखे जूते चपलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे को देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इस वज़े से घर के चट को पूरी तरह से साप रखें, क्ली नीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फू नीची बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजूद होना शुब नहीं माना गया है इससे धन की देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन इस चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में च्रिडशेडा हट होती है और छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते है उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है हर एक चीज हमारे घर क हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोटे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है तरकी ला सकते है धन ला सकते है मा लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद